सवेरे उड़ते ही तुम्हें ये चिंता रहती है कि कहीं काम पर लेट ना पहुँचू पर ये चिंता नहीं रहती कि तुमने प्राथना नहीं की और ना ही वजन को पढ़ा और जब तुम घर वापस आती हो तो तुम्हें ये चिंता रहती है कि कहीं मेरे मन पसंदीता टीवी पर जो प्रोग्राम आता है वो कहीं छोट ना जाए तुम्हें ये चिंता रहती है कि खाने में क्या बना होगा ये चिंता रहती है कि जल्दी सोना है क्योंकि सुभे जल्दी काम पर भी जाना है पर क्या तुम्हें कभी ये चिंता हुई तुम्हारा मसीही जीवन कितना पीछे जा रहा है आज तुम्हारे पास समय नहीं रहता ना प्राथना करने की ना ही वचन पढ़ने की तुम क्यों संसार के कामों में वेस्थ हो चुके हो क्या दिन के 24 गंटे में तुम्हारे पास दो मिनिट का भी वक्त नहीं होता प्राथना और वचन पढ़ने की तुम क्यों ऐसा बन चुके हो तुम्हारा प्रेम क्यों ठंडा पढ़ता जा रहा है तुम्हारे पास सुभा उठते है मोबाइल चलाने का वक्त तो होता है नेकिन प्राथना करने का नहीं तुम्हारे पास खाना खाने का और बाके सभी कामों का समय तो होता है पर बचन पढ़ने का नहीं तुम्हारी बाइबल दूर कही पड़ी रहती है किसी कौने में और उसके उपर धूल ही धूल चड़ती रहती है हफ़ते में सिर्फ एक दिन तुम बाइबल खोलते हो जब तुम संडी को चर्श जाते हो और वापस आकर फिर से उसी जगा धूल पढ़ने के लिए रख देते हो एसा क्या है जो तुम्हें मुझ से मिला नहीं इसा क्या हो रहा है कि तुम प्रात्ना करने के लिए वक्त नहीं निकाल पा रहे हो एसा क्यों हो रहा है मेरे प्रियों अपने आपको जाच कर देखिये एसा क्यों होता है हमारी जीवन में हम जब सुभा उठते हैं तो हमारा दिमाग कहीं न कहीं दूसरी बातों में लगा रहता है परन्तु हम समय नहीं निकाल पाते परमेश्वर के लिए प्रात्ना करने के लिए या वचन पढ़ने के लिए कभी आपने सोचा है कि आपके साथ ऐसा क्यों होता है मेरे प्रियों क्योंकि हम संसार में रहते हैं संसार हमारे उपर हावी होता है हम संसार को हमारे उपर हावी होने के लिए देते हैं ये इसलिए होता है क्योंकि संसार नहीं चाहता ना ही श्यतान चाहता है कि आप प्राथना करें पर आपको ये करना है आपको प्राथना करने होगी यदि आप चाहते हैं कि परमेश्वर वो सारे चीजे आपको दे जो आप चाहते हैं इसका मतलब ये नहीं कि आप सिर्फ अपनी जरुरुतों के लिए परमेश्वर के समुख जाएं पर इसलिए भी किए कि परमेश्वर आपको प्रेम करते हैं वचन को पढ़ना शुरू करें मेरे प्रियों क्योंकि बाइबल कहती है मेरे प्रजा जो है वो ग्यान की बिना नाश हो जाएगी अन्थ के दिनों में हमसे बाइबल छीन लिए जाएंगे और वो वचन जो हम पढ़ते हैं जो हमारे रिदेयों के पत्तियों में लिखे हैं वही हमें याद रहेंगे मेरे प्रियों बाइबल को जरूर पढ़े और प्रमेश्वर के लिए समय जरूर निकाले आप सभी को प्रमेश्वर आशिस दे, आमेन